जो एक तो हर घर नल का जल भी हो गया और गली या नाली का भी दिर्मान हो गया यह जितना हुआ वो तो हुआ आगे और क्या करना चाहिए यह समुचे बिहार में कुछा अगर नहीं घूंगते तो बताता नहीं तो से लिए विडिक करते हैं ना नमस्कार एक न्यूस 24 देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ श्रता बिहार में आने वाले समय में कौन सी यो जिनाई आएंगी इस पर भी सोच विचार कर रहे हैं मुख्यमंत्री नितीशकुमार बतादे कि नितीशकुमार समधान यात्रा में है और इस यात्रा के दोरान वो अर्वल जला पहुचे वहाँ पहुचते ही लोगों से बातचीत की और आगे क्या कुछ किया जा सकता है इस पर भी सोच विचार कर रहे है आए सुनाते और क्या कुछ कह रहे है इस मौके पर अच्छे दंग से और जीविकार दिजीयों को भी देखिए अब बाकी लोगों से भी पूछिए जो एक तो हर घर नलका जल भी हो गया और गली अनाली का भी दिर्मान हो गया अब रात में भी सब को देख रहे हैं सोलर लाइप भी बन गया बन रहा इतना तेजी से काम हो र पेजल का तो है यह घर नलका जलू तो है यह तो पहले ही से था यह इदर हाल में शुरू कराये हैं तो फूरा लेकिन हमको यह देखना है ना कि अब जितना हुआ वो तो हुआ आगे और क्या करना चाहिए जिसमें लोगों का और ज्यादा विकास हो अब जेखना है उसको तो पंचायत को देखना है उनके माध्यम से किया गया है लेकिन अगर पहले वाला कुई था वो अगर अपनी जगह पर बनाया तो इसकी जगह को लीजिए जिस प्रकार से भी करना वहां तो यह सब बात हो रही है, तो पते न चला कि जहां पर था तो वहां पर लिधकत हो रही है तो अच्छा नहुगा, अगर नहीं भूमते दो बताता नहीं तो उसे लिए बीटिंग करते हैं, जब यहां से लोट के जा सारे जिलों को जोड़ करें तो आगे करेंगे अभी तो सब को कही रहें काम करेंगे तो आपने सुना मुख्यमंत्री न्तीश कुमार को साफ तौर पे कहते नजर आ रहे हैं कि जो विकास का काम हो रहा है उसका तो जाइजा ले ही रहें साती साथ सुन करके लोगों की समस्याओं को और क्या कुछ योजना बनाई जा सकती आने वाले समय में बिहार को उस पर भी सोच विचार कर रहे हैं ऐसे तमाम अडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ अगर आपने हमें यूटूब चैनले पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही करें साथ साथ हमारे फेस्बूक पेज को फॉलो और शेय करना ना भूले धन्यवाद